नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है ChickenPox. ChickenPox दो प्रकार की होती है, ChickenPox और स्मॉल पॉक्स। ChickenPox यानी कि छोटी माता और स्मॉल पॉक्स यानी कि बड़ी माता, नाम से समझ सकते हैं। ChickenPox में जो दाने होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं और ये एलर्जी के दाने जैसे होते हैं, इसमें खुजली होती है, दर्द होता है। जबकि जो स्मॉल पॉक्स है यानी कि जो बड़ी माता होती है उसमें दाने बड़े होते हैं, आ, दानों में पस भर जाते हैं, पानी भर जाता है और इसके सूखने के बाद में आ, काले निशान पड़ जाते हैं, खुरन टाइप के बनने लगते हैं, पपड़ी छूटने लगती है। इसको खरोंचने पर गहरे आ, निशान हो जाते हैं और जो कि परमानेंट होते हैं, ये ज़िंदगी भर रहता है, सही नहीं होता है। तो ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है। आ, जो छोटी माता होती है यानी कि जो ChickenPox है उसके होने के बाद में पेशेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता है, लेकिन जो बड़ी माता यानी कि जो स्मॉल पॉक्स है उसके दाने होने के बाद में कई बार आ, अंधेपन की भी शिकायत आ जाती है। तो ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है। तो इसके बारे में मैं पूरी जानकारी आज आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए अंत तक बने रहना। और चैनल को आपने subscribe नहीं किया है अभी तक तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों जो ChickenPox है ये एक प्रकार का वायरल बीमारी है। वायरल इन्फेक्शन की वजह से ये बीमारी होती है। जो वायरोला मेजर नामक वायरस है उसकी वजह से आ, बड़ी माता यानी कि स्मॉल पॉक्स होता है और जो वायरोला माइनर नामक वायरस है उसकी वजह से ChickenPox या छोटी माता होती है। तो खासतौर से ये छोटे बच्चों में ये बीमारी होती है। जब किसी व्यक्ति को या बच्चे को ये बीमारी होती है तो उसको बहुत तेज़ बुखार होता है, साथ-साथ खांसी हो सकती है, नज़ला जुकाम हो सकता है, बॉडी पर रैशेज़ हो सकती है, खुजली हो सकती है, गले में खराश, दर्द हो सकता है, बॉडी पर ऐठन मरोड़ हो सकता है, पूरे शरीर में दर्द, सिर में दर्द, गले में दर्द होता है और जो बॉडी पर लाल दाने होने की वजह से बहुत ज़्यादा खुजली होती है। तो ये आ, इसका लक्षण है और ये जो वेरिसेला जोस्टर नामक वायरस है उसके कारण ये बीमारी होती है। ये बीमारी होने के बाद में कुछ दिन में ये अपने आप ही सही हो जाती है, डॉक्टर को दिखाने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जब बीमारी की तीव्रता ज़्यादा होती है, पेशेंट को ज़्यादा दिक्कत होती है, तो उस समय डॉक्टर को दिखाने से परहेज नहीं करना चाहिए। आमतौर पर क्या होता है कि लोग डॉक्टर को दिखाने से परहेज करते हैं और झाड़ फूक आदि करवाते हैं। झाड़ फूक आदि करने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। इस बीमारी का इलाज है आ, अपने आप को आइसोलेट करना, दूसरे व्यक्तियों में ना फैले इसलिए आपको अलग थलग रखना पड़ेगा अपने आप को। आपको एक ऐसे वातावरण में या आपको एक ऐसे कमरे में अपने आप को आइसोलेट करना चाहिए जो कि हवादार हो, जिसमें ना तो ज़्यादा गर्मी हो और ना ही ज़्यादा ठंडा हो।
गर्मी ज़्यादा होने पर या ठंड ज़्यादा होने पर आपके बॉडी पर खुजली होगी, चिड़चिड़ाहट होगी और जब आप खुजलाएंगे, खरोच आएगा आपके दानों पर, तो वहाँ पर निशान पड़ जाएगा और ये निशान परमानेंट हो सकता है। साथ साथ आपको अगर बुखार होता है ज़्यादा तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। बुखार होने पर डॉक्टर आपको पैरासीटामॉल दे सकते हैं। पैरासीटामॉल देने से आपको जो बुखार है आपका वो सही हो सकता है। साथ साथ आपके बॉडी में अगर किसी प्रकार के रैशेज़ है, खुजली है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर आपको एंटी एलर्जिक दे सकते हैं, जैसे कि सिट्रिजिन, लिवोसिट्रिजिन आदि। उससे आपकी जो परेशानी है वो दूर हो सकती है। साथ साथ किसी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी है साथ में, तो उसके लिए एंटीबायोटिक मेडिसिन दे सकते हैं। इस बीमारी में डॉक्टर एंटीवायरल मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए आपको नज़दीक के सरकारी हॉस्पिटल में जाना चाहिए। वहाँ पर एंटीवायरल मेडिसिन आसानी से उपलब्ध होती है और चूँकि ये बहुत महंगी होती है इसलिए आपको सरकारी हॉस्पिटल जाकर के वहाँ से लेना ही सबसे बेटर होता है। मार्केट में ये जो एंटीवायरल मेडिसिन है बहुत महंगी होती है और सरकारी हॉस्पिटलों में आपको ये बिल्कुल फ्री में मिलती है। तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए जब भी आपको इस तरीके की दिक्कत हो। आपको झाड़ फूक करा सकते हो आप, कराने को मना नहीं है, लेकिन इससे कुछ नहीं होता है। और कई बार ऐसा होता है कि झाड़ फूक कराने के चक्कर में आप अपने आप का बहुत बड़ा नुकसान कर लेते हो। तो झाड़ फूक पर ही सिर्फ निर्भर नहीं रहना है, विशेषज्ञ डॉक्टर को दिखाना है। इसके लिए आ, बहुत आ, अच्छी दवाइयाँ आपके नज़दीक के हॉस्पिटल्स में उपलब्ध है। जिन लोगों को ChickenPox का वैक्सीन नहीं लगा है उन लोगों को इन्फेक्टेड पर्सन से दूर रहना चाहिए, या फिर जिन लोगों को पहले कभी ये बीमारी नहीं हुई है तो उन लोगों को भी इन्फेक्टेड पर्सन से दूर रहना चाहिए। अगर आपके बॉडी में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, रैशेज़ होती है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर आपको लगाने की भी दवाई दे सकते हैं, जैसे कि एलोवेरा जेल हो सकता है या फिर किसी प्रकार का कैलामाइन लोशन आदि का इस्तेमाल डॉक्टर कर सकते हैं, आपको लगाने के लिए दे सकते हैं। उससे आपके जो एलर्जी, खुजली, रैशेज़ है वो बहुत जल्दी सही हो जाते हैं। तो दोस्तों, ChickenPox या छोटी माता या फिर जो स्मॉल पॉक्स यानी कि बड़ी माता के बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में, और अभी तक हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।